बॉलिवुड अधाकार श्री देवी अब इस दुनिया में नहीं है। उनकी आकरी फिल्म मॉम थी जो पिछले साल 2017 में आई थी। इसे रविवार उद्यवार ने डाइरेक्ट किया था और प्रोडियूसर थे श्री देवी के पती बॉनी कपूर। फिल्म में श्री देवी के और दो सावतेले भाई हैं। बहन का नाम श्रीलता। भाईयों के नाम आनंद दौर सतीश हैं दो। साल 1996 में उन्होंने बॉनी कपूर से शाद की। दोनों की दो बेटियां हैं जाववी और खुशी कपूर तीन। श्री देवी ने बॉलिवुड में कदम रखने से पहले तमिल, तेलगू, मल्यालम और कंणर फिल्मों में काम किया था। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत में 4 साल की उम्र में बत और चाइल्ड आर्टिस्ट की थी चार। श्री देवी की पहली हिंदी फिल्म सोलवा सावन थी जो साल 1989 में आई थी। आलंकी उन्हें बॉलि पहले फिल्म फिल्म सरुष्रेट अभिनेत्री के पुरसकार से समानत किया गया था चे। इसके बाद साल 1990 में श्री देवी यश्राज की फिल्म लमहे में दिखाई दी। फिल्म लमहे के लिए श्री देवी को उनका दूसरा फिल्म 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 अवार्ड मिला थ साथ, 1996 में निर्देशक बोनी कपूर से शादी के बाद श्री देवी ने फिल्मी दुनिया से अपनी दूरी बना ली थी, लेकिन इस दोरान वकाई टीवी शोज में नजर आई आठ, श्री देवी ने साल 2012 में गौरी शिंदे की फिल्म इंगलिश विंगलिश से रुपहले प नया कदम, नगीना, घर संसार, मकसद, सुल्तान, आग और शोला, भगवान, आखरी रास्ता, जामबाज, वतन के रखवाले, जवाब हम देंगे, आुलाद, नजाना, कर्मा, हिम्मत और मेहनत, मिस्टर इंडिया, निजाहे, जोशीले, गयर कानूनी, चालबाज, खुदा आदी श्री देवी की यादगार फिल्में हैं, दस, श्री देवी को हिंदी फिल्मों की पहली फीमेल सुपरस्टार भी कहा जाता था, भारत सरकार ने साल 2013 में उन्हें पदमश्री से नवाजा था